Hello students, welcome back to PrepON. We are doing India by decades. हमने एक सीरीज शुरू की है जिसमें हम Post-Independence India के बारे में बात कर रहे हैं, निकट के इतिहास के बारे में बात कर रहे हैं। हिस्ट्री और polity तो हमने बहुत पढ़ी है, अब कुछ उन पहलुओं को देख लेते हैं जो आज के संदर्भ में बड़े यूजफुल हो जाते हैं और हमारे upsc के सिलेबस को हिट करते हैं। Post-Independence India जो हमारी हाल फिलहाल की पॉलिसी मेकिंग है इंडिपेंडेंस के बाद की, और कैसे वो पॉलिसी मेकिंग का कुछ ना कुछ एलिमेंट्स आज भी हमको दिखाई पड़ जाते हैं, आर्टिकल्स के तौर पे दिखाई पड़ जाते हैं, क्वेश्चंस के तौर पे दिखाई पड़ जाते हैं। तो जान लेते हैं सीरीज के माध्यम से कुछ Post-Independence Indian history के बारे में। सभी जो इंपॉर्टेंट पहलू हैं वो हम करेंगे। मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया India By Decades का मतलब है हम एक एक डिकेड को लेकर चलेंगे। अभी हम कर रहे हैं 1950 से 60 का पहला डिकेड, जिसमें मैंने आपको polity के सेक्शन में बताया कि पहला इंपॉर्टेंट केस जो हुआ था जिसमें फंडामेंटल राइट्स और डीपीएसपी के बीच में एक कंफ्लिक्ट पैदा हो गई थी, और उसमें रिजर्वेशन पॉलिसी के बारे में भी मैंने आपको थोड़ा बताया कि कैसे वो उस समय कॉन्स्टिट्यूशनली ओके नहीं थी और उसे फिर संविधान को चेंज करके कैसे उसको लीगलाइज किया गया, वैलिडेट किया गया, और सुप्रीम कोर्ट ने अपना जजमेंट क्या कहा। वो शुरुआत है। ये जो छोटे-छोटे डॉट्स हैं ये जुड़ते चले जाएंगे तो आपकी नॉलेज में कंटिन्यूटी आ जाएगी और इस शॉर्ट में क्रिस्प वे में हम कुछ बातें जान भी जाएंगे। आज बात करते हैं पहले जनरल इलेक्शन के बारे में जो उन्नीस सौ इक्यावन बावन में हुआ था। India एक डेमोक्रेटिक कंट्री हमेशा से रहा है, ऋग्वैदिक काल से रहा है, और डेमोक्रेसी ही भारत को चूज करनी थी। बीच में जब अंग्रेज आए तो अंग्रेज़ों ने उस सिस्टम को ग्रेजुअली यहाँ लागू किया, बट ऑब्वियसली वो जो सिस्टम था वो चलने वाला नहीं था, उसमें बहुत डिस्टॉर्टेड वे में भारत में लागू हुआ था। इसलिए भारत में जब आज़ाद होने की बात आने लगी है तो भारत ने चूज़ किया है कि हम पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट ही फॉलो करेंगे, क्योंकि parliamentary form of government Bharat में पहले से चलती चली आ रही है। अंग्रेज़ों ने जो सिस्टम बनाया है भारत में वो पार्लियामेंट्री सिस्टम ही है। हमें उस सिस्टम में कोई कमी नहीं लगी। हमको ये पता लगा कि अगर सरकारें अकाउंटेबल होने लगें और रिप्रेजेंटेशन पीपल का पूरा हो जाए तो इस सिस्टम में कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसलिए उस समय के संविधान निर्माता थे, उनको ये लगा कि इस सिस्टम में कोई कमी नहीं है, बस सरकार को अकाउंटेबल बनाना है और सभी का रिप्रेजेंटेशन हो जाए, इसलिए चूज किया जाता है सिस्टम ऑफ एडल्ट फ्रेंचाइज, मतलब एक उम्र के ऊपर सबको वोट देने का अधिकार। इंडिपेंडेंस से पहले की बात करें, जब गवर्नमेंट ऑफ India एक्ट में इलेक्शन होते थे तो 14% लोगों को ही वोट देने का अधिकार था। हाईली क्वालिफाइड था, या तो इलेक्शन आपकी प्रॉपर्टी इतनी हो या इतना टैक्स आप देते हो, इन सब बेसिस पे आधारित था वोट देने का अधिकार, और 14% लोग ही वोट देते थे।
यहाँ तो आधे से ज़्यादा पॉपुलेशन को वोट देने का अधिकार मिलने लगा है, कुछ ऐसे हालात बनने लगे हैं। इसलिए लोकसभा, राज्यसभा जो डायरेक्टली इलेक्टेड हाउस होते हैं, जहाँ सीधे जनता वोट के देती है, इनके इलेक्शंस कराने ज़रूरी थे। विधानसभाओं के सारे इलेक्शंस लोकसभा के साथ साथ होंगे। उस समय साइमल्टेनियस इलेक्शंस होते थे, जैसे आजकल बात चल रही है साथ साथ होने चाहिए। 1967 तक ये सिस्टम ऐसे ही चलेगा, विधानसभाओं के और लोकसभा के इलेक्शन साथ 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 होंगे। अब इतने बड़े इलेक्शन कराने के लिए वो देश जहाँ पर लिटरेसी 15-16 परसेंट है, वहाँ पर ये सिस्टम कैसे चलेगा? एडल्ट फ्रेंचाइज या डायरेक्ट डेमोक्रेसी तो ये एज्यूम करती है कि जो वोटर है वाइज होना चाहिए, वो अपने वोट का इस्तेमाल वाइजली करे। लेकिन भारत ने करके दिखाया और ये करके भी दिखाया है कि वोट देने का किसी एजुकेटिव एजुकेशन एजुकेशनल क्वालिफिकेशन या एकेडमिक विजडम से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। उसके अलावा भी लोग वोट दे के अपने वोट का सही इस्तेमाल कर सकते हैं। आर्टिकल 326 में लिखा हुआ है, election shall be conducted on the basis of adult suffrage. एक उम्र के ऊपर सबको वोट देने का अधिकार ये चूज किया जाता है और दो हाउसेस का, दो एंटिटीज का, विधानसभाओं का, लोकसभा का इलेक्शन होना ज़रूरी है। अब चैलेंजेस भी आएंगे। पहली बार बाहर इंडिपेंडेंट India में इलेक्शंस होने वाले हैं, लोग भी उत्सुक हैं, लेकिन जो कराने वाले हैं वो थोड़े से चिंता में हैं। इलेक्शंस भी होंगे। 36 करोड़ भारत की पॉपुलेशन इंडिपेंडेंस के आसपास थी और जो क्वालिफिकेशन हम बना रहे हैं कि 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को एज 21 साल होनी चाहिए, उनचास को एज 21 साल होनी चाहिए, इस बेस पर रजिस्टर किया जा रहा है 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। तो 17.3 करोड़ पॉपुलेशन वोटर बनने के लिए तैयार है। इतनी बड़ी पॉपुलेशन को एनफ्रेंचाइज करना है, लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र, विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र, कॉन्स्टिट्यूएंसीज को डिलिमिट करना है, परिसीमन करना है, वोटर्स को एनफ्रेंचाइज करना है, ये सारा काम करना है। साथ साथ इसको करने के लिए हमारे पास कुछ चीज़ें और चाहिए हैं, जैसे कि हमको इलेक्टोरल मशीनरी चाहिए है, मतलब पूरा सिस्टम चाहिए जो इलेक्शन करा सके। हमारे पास वोटर को एजुकेट करना है, पहली बार लोग वोट खुल के करेंगे लंबे, लंबी तादाद में, बड़ी तादाद में, उनको एजुकेट करना है। और हमको लीगल मैकेनिज्म भी चाहिए हैं, क्योंकि अभी संविधान बनना शुरू हुआ है। जुलाई 1947, आप समझ लीजिए, इंडिपेंडेंस हुई भी नहीं थी जब बी एन राव ने ड्राफ्ट प्रपोजल तैयार कर दिया है, एक मॉडल कॉन्स्टिट्यूशन की बात कर दी है। उसी समय तय हो गया था कि भारत इलेक्शन कराएगा, 1950 में कराएगा और एडल्ट फ्रेंचाइज के बेस पे कराएगा। तो तुरंत काम करने पे सभी राज्य सरकारों को बोल दिया गया है, इंडिपेंडेंस के बाद बोल दिया जाएगा कि आप कार्रवाई चालू करिए। 1948 फरवरी में डॉक्टर अंबेडकर ने और संविधान सभा की जो ड्राफ्टिंग कमेटी थी उसने संविधान बनाकर दे दिया है, ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन। उसके बेस पर लगभग चीज़ें पता लगने लगी थी और तुरंत काम चालू हो जाए, वोटर्स का इन्फ्रेंचाइज करना है, कैसे कैसे होगा, वो सब शुरू हो जाता है। लीगल मैकेनिज्म्स बनते जा रहे हैं, मतलब ये जो तैयारी चल रही है एक अच्छी तैयारी है, साथ साथ संविधान में भी काम हो रहा है ताकि संविधान से इसको वैलिडेट किया जा सके। ये देखिए उस समय का चित्र है, वोटर एजुकेशन चल रही है, गांव में सभाएं हो रही हैं जहां बताया जा रहा है, गवर्नमेंट के ऑफिसर्स बता रहे हैं कैसे कैसे इलेक्शन होगा, उनको चित्र दिखा रहे हैं, पोस्टर लगाए जा रहे हैं, ये बताया जा रहा है आपका वोट क्यों महत्वपूर्ण है, क्यों आपको वोट देना चाहिए। जैसे आज करते हैं वैसा उस समय भी हुआ करता था। चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनाया जाता है सुकुमार सेन को, इंडियन सिविल सर्विस के ऑफिसर हुआ करते हैं, उनको बनाया जाता है <clears throat> पहला चीफ इलेक्शन कमिश्नर। उस समय इलेक्शन कमीशन और 1989 तक एक सिंगल मेंबर बॉडी ही रहेगी। 1989 में ऐसा हुआ है कि मल्टी मेंबर बॉडी बन गई थी, उस समय एक ही हुआ करते थे और लोगों ने को वोट देने के लिए अब उस काम शुरू किया जाएगा। अब संविधान पे बात होनी शुरू हो गई है। संविधान सभा, अ, अ, मैंने आपको बताया संविधान में इलेक्शंस के बारे में बहुत ज़्यादा नहीं लिखा हुआ है, बस आर्टिकल 324 से 329 ये इतने ही आर्टिकल्स हैं जो इलेक्शंस के बारे में बात करते हैं। 99% of election system is based upon these two laws, मतलब संविधान ने पार्लियामेंट को ये पावर दे दी है आर्टिकल 327, 328 में कि आप लॉ बनाकर, मतलब लेजिस्लेचर को ये पावर दे दी है, आप लोग लॉ बनाकर इलेक्शन कैसे कंडक्ट कराएंगे उसके लिए आप लॉ बना लीजिए। संविधान में लॉ इलेक्शंस के बारे में ज़्यादा लिखा नहीं है। आपको ये भी याद होगा जब संविधान अडॉप्ट हुआ था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में अडॉप्ट हुआ था, तभी इलेक्शन कमीशन के आर्टिकल्स और सिटीजनशिप के आर्टिकल्स लागू हो गए थे। पूरा संविधान लागू नहीं हुआ था क्योंकि इलेक्शन 1950 में कराने की बात चल रही थी। बाकी संविधान तो 26 जनवरी 1950 को लागू किया जाएगा, लेकिन इलेक्शंस के प्रोविजन और सिटीजनशिप के प्रोविजन जो है आर्टिकल 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, इनको तुरंत लागू कर दिया गया था, इलेक्शन कराया जा सके। साथ साथ अब ये दो कानून बनने हैं जो बने नहीं थे, इनके बिना इलेक्शन कराना संभव नहीं है क्योंकि संविधान कम बताता है। तो दो कानून पास होते हैं बहुत लंबे समय के बाद। 1950 में RPA 1950, representation of people act 1950, जिसमें वोटर कौन होंगे वो लिखा हुआ है, डिलिमिटेशन कैसे किया जाएगा वो सब लिखा हुआ है। साथ साथ अगला कानून 1951 में पास हो पाता है जिसमें ये लिखा हुआ है कि जो मेंबर्स होंगे हाउस के, वो क्वालिफिकेशन डिस्क्वालिफिकेशन क्या होंगी, इलेक्शन मशीनरी क्या होगी, प्रिजाइडिंग ऑफिसर क्या होगा, पोलिंग ऑफिसर क्या होगा, रिटर्निंग ऑफिसर क्या होगा, कैसे इलेक्शन कराए जाएंगे, काउंटिंग कैसे होगी, ये सारे डिटेल्स इलेक्शन से संबंधित इन दो कानूनों में लिखे हुए हैं। जहाँ तक विधानसभा, लोकसभा, राज्यसभा, काउंसिल के इलेक्शंस की बात है, यही कानून है जो बड़े तौर पे गवर्न करते हैं। राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के कानून अलग हुआ करते हैं। तो ये कानून बनते बनते बहुत टाइम लगा है। 1950 में इलेक्शन नहीं हो पा, कोशिश की गई थी, नहीं हो पाए। साथ साथ संविधान में यह भी तय हो गया था कि सीटें एस सी एस टी के लिए भी रिजर्व की जाएंगी, पंद्रह परसेंट, साढ़े सात परसेंट। तो S C S T order भी अभी पास नहीं हुआ था। 1950 में आर्टिकल 341 में एस सी ऑर्डर, आर्टिकल 342 में एस टी ऑर्डर राष्ट्रपति पास करेंगे। जब वो पास करेंगे उसके बेस पे तय हो पाएगा कि कहाँ कहाँ सीटें एस सी एस टी को देनी होगी। तो वो सारा जो लीगल मैकेनिज्म था वो रेडी नहीं हो पाया था, इलेक्शन टलने लगे हैं, इलेक्शन 1950 में नहीं हो पाते हैं। फिर इलेक्शन बाकायदा होने लगते हैं। वोटर्स बिना पढ़े लिखे हैं, पंद्रह सोलह परसेंट भारत की लिटरेसी रेट है, ऐसे में उनको कैसे कराया जाए? तो एक ही बैलेट पेपर में हम एक ही बैलेट बॉक्स में बैलेट पेपर डाल दें, या ईवीएम तो अब होने लगा है, वो सब नहीं किया उन्होंने, ऐसा किया आसानी से वोटर वोट डाल पाए। तो जो कैंडिडेट है उसकी पार्टी का सिंबल, उसका नाम वहाँ पर लिख दिया गया और सिंबल रख दिया गया, जो पढ़े लिखे हैं नाम पढ़ लेंगे, सिंबल लिख दिया गया कि वो उस पार्टी के बक्से में अपना पर्चा डाल दे। इस तरीके से बहुत सारे बैलेट बॉक्सेस डाले गए हैं और पार्टी का सिंबल उसके ऊपर लगा हुआ है। आए लोग और वोट डालेंगे। लोगों ने भी बिल्कुल उत्सुकता से तन मन धन से इलेक्शन में पार्टिसिपेट किया है। बड़े बुजुर्ग जो चल नहीं पा रहे हैं वो भी इलेक्शन में भाग लेने आए हैं और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग किस्से इलेक्शंस के बारे में बताए गए हैं। लंबे समय तक चला था ये इलेक्शन। ये देखिए, ये वोटिंग के लिए स्याही लगाई जा रही है, ऐसे मैंने पहले भी दिखाया था आपको। ये देखिए, गोदी में लाद के ला रहे हैं। इस तरीके से इलेक्शन बड़ा इंटरेस्टिंग रहा उस समय। अक्टूबर 25 उन्नीस सौ इक्यावन से मार्च 27 उन्नीस सौ बावन तक इलेक्शन कराया जाता है। लंबे समय तक इलेक्शन चला था। 1874 कैंडिडेट्स टोटल इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तिरपन पार्टीज हैं। 489 लोकसभा की उस समय लोग सीट्स हैं। लोकसभा की सीट्स 499 इलेक्टेड सीट्स हुआ करती थी। एक एंग्लो इंडियन मेंबर जो अब नहीं हुआ करते हैं, एंग्लो इंडियन का प्रोविज़न अब ख़त्म हो गया है, उस समय एंग्लो इंडियन होता था। इनमें 489 का इलेक्शन ही हुआ, बाकी 10 सीटें जो थी वो जम्मू कश्मीर और एक और छोटे राज्य के लिए थी, उनमें इलेक्शन कराना संभव नहीं हो पा रहा था, तो उनके लिए इलेक्शन नहीं कराया गया। तो इलेक्शन 489 के लिए ही हुआ था।
चौदह नेशनल पार्टी उस समय हुआ करती थी, आठ, आज आठ नेशनल पार्टी होती है, उस समय चौदह थी, और इनके अलावा जितनी पार्टी थी उनको स्टेट पार्टी कह दिया जाता था, बाकी स्टेट पार्टी थी। और 45.7% लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया था, लगभग 45% लोग इसमें शामिल होते हैं वोटिंग में। तो लंबे समय तक ये इलेक्शन की एक्सरसाइज चली है। <clears throat> इलेक्शन अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू हो जाते हैं, लेकिन मेजर जो पोलिंग होती है वो जनवरी फरवरी उन्नीस सौ बावन में ही होती है। बस मौसम की वजह से सबसे पहले हिमाचल प्रदेश में चीनी और पंगी में कराया गया था, यह अक्टूबर में करा दिया गया था क्योंकि ये पहाड़ी क्षेत्र था, जम्मू कश्मीर में हो नहीं पा रहा था उस समय, तो यहाँ पहले ही करा दिया गया था। मौसम जन, जा, जाड़ा आएगा तो मौसम यहाँ इस, इस लायक नहीं होगा, तो चीनी और पंगलिन पहली फेज में पहली जगह थी जहाँ इलेक्शन शुरू होता है मेजर तौर पे, तो फिर होता है जनवरी और फरवरी उन्नीस सौ बावन में। और अड़सठवां फेज लास्ट में होता है उत्तर प्रदेश में, जो उत्तराखंड वाला एरिया है वहां पर जाकर फरवरी मार्च में जब विंटर खत्म हो जाती है तब इलेक्शन हो पाता है। तो ये अड़सठ फेजेस में इलेक्शन ये उस समय हुआ था। सत्ताईस हजार एक लाख छियानवे हजार चौरासी पोलिंग स्टेशन स्टेशंस बनाए गए थे। पच्चीस हजार पाँच सौ सत्ताईस एक्सक्लूसिवली वीमेन के लिए रिजर्व किए गए थे पोलिंग बूथ, और रूरल वोटिंग 60% हुई है, अर्बन वोटिंग 40% हुई है। ये आज भी चलता है, अर्बन वोटिंग कम रहती है, रूरल वोटिंग ज़्यादा होती है। वो ज़्यादा उम्मीद करते हैं सरकारों से, उनके हालात ज़्यादा ख़राब हैं। जब अर्बन सिस्टम में लोग रहने लगते हैं तो वो डेवलप्ड हो जाते हैं, तब उनको सरकार से ज़्यादा कुछ चाहिए नहीं होता है। इसलिए जो रूरल मासेज होते हैं वो हमेशा होप रखते हैं आने वाली सरकार कुछ बेहतर करेगी, इसलिए इलेक्शन में पार्टिसिपेट बढ़ चढ़ के करते हैं। उस समय पॉलिटिकल पार्टीज थे उनके सिंबल, कांग्रेस का symbol is a pair of bull, दो बैलों का जोड़ा था, ये सिंबल था कांग्रेस का उस समय। सोशलिस्ट पार्टी राम मनोहर लोहिया जयप्रकाश नारायण की पार्टी थी, इसका ट्री सिंबल है। किसान मजदूर प्रजा पार्टी जे बी कृपलानी की पार्टी थी, ये भी कांग्रेस छोड़ चुके हैं। सीपीआई का सिंबल सिकिल है। ऑल India भारतीय जनसंघ है, श्यामा प्रसाद मुखर्जी की पार्टी, जिस, जिसका एक छोटा सा बेबी बीजेपी को कह सकते हैं, ये होती है। All India scheduled caste federation doctor Ambedkar की पार्टी है, इसका हाथी सिंबल है। अखिल भारतीय राम राज्य परिषद है और कृषि कर लोक पार्टी, मतलब बहुत सारी पार्टियां हैं, इनमें कुछ इंपॉर्टेंट पार्टियां ये हैं, ये सिंबल्स हुआ करते हैं। और फिर इलेक्शन हो जाता है जनवरी फरवरी में, मेजर तौर पे मार्च तक खत्म हो जाता है। काउंटिंग भी साथ साथ होने लगती है, काउंटिंग होती है, इलेक्शन रिजल्ट डिक्लेयर कर दिए जाते हैं। गवर्नमेंट सर्वेंट्स को ही काम पे लगाया गया है, प्राइवेट सेक्टर की मदद नहीं ली गई है, आज भी नहीं लेते हैं। जितने गवर्नमेंट सर्वेंट्स हैं उनको ही काम पे लगाया गया था इलेक्शन कराने के लिए।
रिजल्ट आता है, कांग्रेस को मिले हैं तीन सौ चौंसठ सीटें मिली हैं कांग्रेस को, लगभग 45% शेयर मिला है वोट का। First past the post system इसे कहते हैं। First past the post system में ये होता है कि जो आपका परसेंटेज ऑफ वोट है, हो सकता है वो उतनी नंबर ऑफ सीट्स में कन्वर्ट ना हो। ये सिस्टम की एक निगेटिव पॉइंट माना जाता है। सोशलिस्ट पार्टी को 12 सीटें मिली हैं, किसान मजदूर प्रजा पार्टी को 9 सीटें मिली हैं। Second largest party communist party of India थी। जो मेन अपोजिशन पार्टी थी वो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ India हुआ करती है, सीपीआई, जो 1925 में कानपुर में बनी थी। ये सब नई पार्टी है। सोशलिस्ट पार्टी, भारतीय जनसंघ को 3 सीटें मिली हैं, 3% इनको वोट मिले हैं। 3.06% वोट पे 3 सीटें हैं, 3.29% पे 16 सीटें हैं सीपीआई की। वोट परसेंटेज लगभग बराबर है, लेकिन सीटों में फर्क हो जाता है। ये first past the post system की एक ड्रॉबैक माना जाता है। इलेक्शंस होते हैं, कांग्रेस को बड़े स्तर पर सीटें मिल जाती हैं, लगभग चौहत्तर पचहत्तर परसेंट सीटें मिल जाती हैं। Opposition party, main opposition party CPI हुआ करती थी। खास बात यह रही कि डॉक्टर अंबेडकर इलेक्शन लड़ते हैं लोकसभा का बॉम्बे से, लेकिन जीत नहीं पाते हैं, एक लोकल लीडर से वो हार जाते हैं election. Doctor Ambedkar could not win the first Lok Sabha election, वो नहीं जीत पाए थे। आचार्य कृपलानी, जे बी कृपलानी भी फैजाबाद से इलेक्शन हार जाते हैं। फिर डॉक्टर अंबेडकर तो फिर राज्यसभा से मेंबर, राज्यसभा से आते हैं, फिर वो मेंबर उनको बनाया जाता है हाउस का, बट राज्यसभा से बनते हैं मेंबर वो पार्लियामेंट के, लोकसभा का इलेक्शन वो नहीं जीत पाते हैं। आगे भी लड़ेंगे, बाई इलेक्शन भी होता है 54 में, उसमें भी वो हार जाते हैं और अगले इलेक्शन से पहले उनकी डेथ हो जाती है। तो he could not never become member of Lok Sabha by contesting election. Twice he tried but he got defeated. Election का रिजल्ट आता है, this was the first general election जो लंबे समय तक कराया गया और भारत ने डेमोक्रेटिक सिस्टम को अपनाया और इलेक्शन करा के दिखाए, और जो अनएजुकेटेड इलिटरेट वोटर्स थे उन्होंने बढ़ चढ़ के इसमें हिस्सा लिया और डेमोक्रेसी का वो आधार रखा जो आज भी चला आ रहा है। इलेक्शन कराने में भारत को बहुत मजबूत माना जाता है, पहले भी माना, जो शुरू में क्रिटिसिज्म हो रहा था कि ये बहुत गलत फैसला किया है इस देश ने, जहां इतने लोग बिना पढ़े लिखे हैं और डेमोक्रेटिक सिस्टम फॉलो करने जा रहे हैं, एडल्ट फ्रेंचाइज फॉलो करने जा रहे हैं, वोटिंग का अधिकार तो बस पढ़े लिखे लोगों को ही मिलना चाहिए, वो सब खत्म हुए, उनको खारिज किया भारतीयों ने और बढ़ चढ़ के वोट दिया और बताया कि पढ़ाई लिखाई का वोटिंग विजडम से कोई बड़ा संबंध नहीं होता है। This way first election was conducted in 1951। अप्रैल 1952 में लोकसभा बन जाती है।
First Lok Sabha came into being अप्रैल उन्नीस सौ बावन में पहली लोकसभा बन जाती है। जीवी मावलंकर लोकसभा के पहले अध्यक्ष बनते हैं और वो पहले प्रोटेम स्पीकर भी थे। वो स्पीकर भी बने और पहले प्रोटेम स्पीकर भी हुआ करते थे। जीवी मावलंकर, उनकी डेथ हो जाती है, वो पूरा पाँच साल तक नहीं चला पाए थे। तो इस तरीके से लोकसभा अपना काम करने लगती है और अगस्त आते आते राज्यसभा को भी कॉन्स्टिट्यूट कर दिया जाता है। अगस्त 1952 में राज्यसभा भी, साथ साथ इलेक्शन राज्यसभा के भी हुए हैं, राज्यसभा भी कॉन्स्टिट्यूट हो जाती है। उधर विधानसभाएं भी कॉन्स्टिट्यूट हो जाती हैं। This way the first general election took place. Hope ये सीरीज आपको पसंद आ रही होगी। कुछ छोटी छोटी बातें आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, कुछ और बातें पता लगती जा रही हैं जो एग्जाम्स में कभी-कभी काम आ जाती हैं। चलिए, thanks a lot for watching this video. Channel को आगे बढ़ाइए, सब्सक्राइब कीजिए, मेंबर बनिए और हम और कोर्सेज को भी आगे लेके आने वाले हैं। इन वीडियोस के बारे में अपने कमेंट भी भेजिए कि ये सीरीज़ आपको यूजफुल लग रही है कि नहीं लग रही है। Thanks a lot for watching this video. Thank you.